हे गाईज, आज हम बनाएंगे पंजाबी आटे की पिन्या ये एक पारमपरिक मिठाई है जो सर्दियों में पंजाब साइड में बनाई जाती है इसमें धेरो ड्राइफरूट डलते हैं, गोंध डलती हैं और इसके कारण ये काफी जादा गर्माहट देती है इसलिए सर्दि के टाइम पे बच्चों को ये जरूर खिलाई जाती है तो इसमें काजू, बदाम, अख्रोट, मखाने और सनफलार के सीड्स इनको हलके से घी में रोस्ट करें तो गाईज, ये जितने भी ड्राइफरूट है, हमें बहुत जादा ब्राउन नहीं करने बस हलके से वाम करने और हलका से जो कलर का चेंज है उसका वेट करना है कौन-कौन से ड्राइफरूट लेने हैं, किस कौन्टिटी में लेने हैं, ये आप बिलकुल अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो जो भी आपके पास ड्राइफ रूट हो उनको ऐसे रोस्ट करके दर दरा पीस लें अब थोड़ी सी गोंद और घी लें गोंद एक रेजिन होता है पेडों से मिलता है यह बिल्कुल वेजिटेरियन प्रोड़क्ट है और यह बहुत जादा गर्मी देता है मैं विंटर में तो इसको घी में रोस्ट करके क्रिस्पी करके इसको भी पीस लीजिए जिन लेडीज को PCOD की बिमारी है उनके लिए भी गोंद काफी अच्छी होती है इसलिए गाइस जो हमारा पारंपरे खाना होता है यह बिल्कुल ही सीजन के हिसाब से डिजाइन है जो हमारी बॉड़ी को उस सीजन में चाहिए यह उसके हिसाब से बना होता है तो हमेशा हमें इवें तो हम और क्यूजीन स्प्राई करते रहें लेकिन अपने जो रूट्स है अपने पारंपरे खाने को कभी नहीं भूलना चाहिए तो यहाँ पे अब हम आटे को घी में भून रहे हैं बहुत ज़्यादा हमें इसको काला नहीं करना इसको जब यह बिस्किट कलर का हो जाए इसको तब आप निकाल ले ड्राइ फ्रूट, गोंध और इस आटे के मिक्सचर को अच्छे से मिला ले जब यह अच्छे से मिल जाए इसके अंदर डाले पिसी हुई चीनी याद रखे कि चीनी को डायरेक्टली गर्मा गरम सिक्योए आटे के उपर नहीं डालना नहीं चीनी हमारी बहुत जल्दी पिगल जाएगी क्रिस्टलाइज हो जाएगी और हमारे यह जो पिनिया है यह उतनी अच्छी नहीं बनेगी गैस पिनियों की ट्रडिशनल शेप तो ऐसे ओबलॉंग टाइप की ही है जिसमें थोड़े थोड़े हाथ के जो उंगलियों के निशान होते हैं वो लगे रहे तो उसी से पता चलता है कि यह होममेड है और किसीने बहुत प्यार से हमारे लिए बनाए है हमारा चैनल देखने के लिए थैंक यू